कि भाजपा क्या अब यहाँ दाल नहीं गलने वाला। ये मारक दवाई जो जनता को चाहिए था, लाखों नौकरियां वो बिहार सरकार ने दे दिया है। कई विभागों में नौकरियां निकल रही हैं। बीते दिनों ही सीएम नीतीश कुमार ने गांधी मैदान से लाखों शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटा है। दूसरा फेज का फिर से शिक्षकों की बहाली का निकल गया है फॉर्म। राज्य में भाजपा का दाल गलने वाला है, जो जिन्होंने कहा था कि पंद्रह लाख देंगे, नहीं आया, दो करोड़ लोगों को नौकरी देंगे, नहीं हुआ, महंगाई कम होगी, महंगाई कम नहीं हुई, किसानों की आय दुगनी हो गया, किसानी की आय दुगनी नहीं हुई। गृह मंत्री Amit Shah सातवीं बार बिहार आ रहे हैं और दावा ये किया जा रहा है कि मुजफ्फरपुर की रैली में पांच लाख लोग पहुंचने की उम्मीद है। सरकार में थी, लेकिन भाजपा के नेताओं ने कुछ नहीं किया। स्वास्थ्य मंत्री उनके मंगल पांडे थे, स्वास्थ्य मंत्री ने बिहार के स्वास्थ्य व्यवस्था को चौपट कर दिया। अब तेजस्वी यादव बिहार के स्वास्थ्य मंत्री बने हैं। अब देखिए हर अस्पताल, हर जो बेड है, जो सुविधाएं हैं अस्पताल में, वो मिलनी शुरू हो गई है। नमस्कार, स्वागत है आपका Social Bihar में, मैं हूं आपके साथ विशाल। देखिए, बार बार गृह मंत्री Amit Shah bihar आ रहे हैं, उससे कुछ नहीं होने वाला है। ना तो चौबीस में जीत पाएंगे, ना तो पच्चीस में जीत पाएंगे। बिहार सरकार इतना अच्छा काम कर रही है, लाखों लोगों को सरकारी नौकरी दे दी है और देने जा रही है। बिहार सरकार ने जाति आधारित गणना कराया, जिससे सभी जातियों को अपना संख्या पता चल गया है। अब उससे आगे बढ़ करके बिहार सरकार जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी करने जा रही है सुनिश्चित। इसके बाद भाजपा बिल्कुल नहीं जीतने वाली है। भाजपा का बिहार में दाल नहीं गलने वाला है। बार बार जो गृह मंत्री Amit Shah bihar आ रहे हैं, उससे कुछ नहीं होने वाला है। भाजपा ने जो वादा किया था दो हज़ार चौदह में कि पंद्रह लाख लोगों के अकाउंट में आएंगे पैसे, नहीं आए। भाजपा ने जो वादा किया था दो करोड़ नौकरी दिए जाएंगे, नहीं दिए गए। भाजपा ने जो वादा किया था महंगाई कम होगी, महंगाई कम नहीं हुई। भाजपा ने जो वादा किया था किसानों की आय दोगुनी होगी, किसानों की आय दोगुनी नहीं हुई है। भाजपा ने जो वादा किया था पेट्रोल डीजल के दाम कम होंगे, वो नहीं हुए हैं। ऐसे में भाजपा की दाल बिहार में नहीं गलने वाली है। बिहार में बार बार Amit Shah के आने से कोई फायदा नहीं है। ये तमाम सारी जो बातें हैं वो महागठबंधन के सरकार के द्वारा कहा जा रहा है, महागठबंधन के नेताओं के द्वारा कहा जा रहा है। Amit Shah सातवीं बार बिहार आ रहे हैं। अब खबर पर आते हैं। देश के दो नंबर के नेता, भाजपा के दो नंबर के नेता और देश के नंबर दो के मंत्री गृह मंत्री Amit Shah bihar पहुंच रहे हैं। आज सातवीं बार बिहार के मुजफ्फरपुर में उनका रैली है, बड़ी संख्या में रैली है। दावा किया जा रहा है इस बार इस रैली में पांच लाख लोग आने की संभावना है और उस मंच से महागठबंधन सरकार पर आरोप लगाएंगे, उस, उस मंच से नीतीश, तेजस्वी, लालू प्रसाद यादव पर आरोप लगाएंगे। बीते दिन उन्होंने लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार को तेल और पानी का रिश्ता बताया तो दोनों साथ कभी नहीं रह सकते हैं।
और ऐसे में देखिए अब महागठबंधन के नेताओं के द्वारा साफ तौर पे कहा जाने लगा है कि बार-बार जो गृह मंत्री Amit Shah आ रहे हैं वो बौखलाए हुए हैं। जब से बिहार में एनडीए की सरकार गई है बौखला गए हैं, मानसिक संतुलन बिगड़ गया उनका, इसीलिए उनकी नज़र बिहार पे है कि बिहार में कैसे बिहार की सत्ता में आए, कैसे बिहार में काबिज हो, और कभी अब काबिज नहीं होने वाले हैं। बिहार में लाखों लोगों को नौकरियां दी जा रही है, बिहार में जाति आधारित गणना हो गई है, बिहार में अब आरक्षण बढ़ाने की बात हो रही है, बिहार में जिसकी जितनी हिस्सेदारी उसकी उतनी भागीदारी की बात हो रही है। और उस राज्य में भाजपा जो कि नफरती पार्टी है, उस राज्य में भाजपा जो हिंदू मुसलमान करने वाली पार्टी है, उसका दाल नहीं गलने वाला है। साफ तौर पे अब महागठबंधन के तमाम नेताओं का कहना है, ये जदयू के नेताओं का कहना है, ये कांग्रेस के नेताओं का कहना है, ये राजद के नेताओं का कहना है कि भाजपा के अब यहाँ दाल नहीं गलने वाला। ये मारक दवाई जो जनता को चाहिए था, लाखों नौकरियां, वो बिहार सरकार ने दे दिया है। कई विभागों में नौकरियां निकल रही हैं। बीते दिनों ही सीएम नीतीश कुमार ने गांधी मैदान से लाखों शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटा है। दूसरा फेज का फिर से शिक्षकों की बहाली का निकल गया है फॉर्म। बताइए उस राज्य में भाजपा का दाल गलने वाला है जो जिन्होंने कहा था कि पंद्रह लाख देंगे, नहीं आया, दो करोड़ लोगों को नौकरी देंगे, नहीं हुआ, महंगाई कम होगी, महंगाई कम नहीं हुई, किसानों की आय दुगनी हो गया, किसानी की आय दुगनी नहीं हुई। बताइए, नहीं होने वाला है कुछ। बिहार ये सातवीं बार आ रहे हैं जब से एनडीए की सरकार खत्म हुई है बिहार में और महागठबंधन की सरकार खत्म बनी है बिहार में। गृह मंत्री Amit Shah सातवीं बार बिहार आ रहे हैं और दावा ये किया जा रहा है कि मुजफ्फरपुर की रैली में पांच लाख लोग पहुंचने की उम्मीद है। बीते दिनों जिस तरीके से गृह मंत्री Amit Shah ने मंच से साफ तौर पर लालू नीतीश को तेल पानी का जोड़ी बताया था, इस बार देखना होगा क्या कुछ बताते हैं। बिहार में दाल नहीं गलने वाला है, साफ तौर पर नेताओं का कहना है। भाजपा के नेताओं पर आरोप लगा रहे हैं कि बिहार में सरकार में थी लेकिन भाजपा के नेताओं ने कुछ नहीं किया। स्वास्थ्य मंत्री उनके मंगल पांडे थे, स्वास्थ्य मंत्री ने बिहार के स्वास्थ्य व्यवस्था को चौपट कर दिया। अब तेजस्वी यादव बिहार के स्वास्थ्य मंत्री बने हैं। अब देखिए हर अस्पताल, हर जो बेड है, जो सुविधाएं हैं अस्पताल में, वो मिलनी शुरू हो गई है। ऐसे में जनता अब जाग गई है और भाजपा के जाल में नहीं फंसने वाली है। जिस तरीके से भाजपा जुमलेबाजी पार्टी है, वो अब जुमला बिहार में देने से कोई फायदा नहीं है। तमाम जो महागठबंधन के नेता हैं वो कह रहे हैं। अब तो आने वाले दिनों में देखना होगा किस तरीके से क्या कुछ मामला नजर आता है, क्योंकि अब 2024 का लोकसभा चुनाव नजदीक है। 24 के बाद बिहार में विधानसभा चुनाव होना है। जनता के क्या मूड बनता है, क्या कुछ नजर आता है। नौकरी मिल रही है बिहार में लगातार और जाति आधारित गणना हो गया है। सभी लोगों को अपना अपना, सभी जातियों को अपना अपना संख्या पता चल गया है कि कितनी हमारी संख्या है। और अब बिहार सरकार आगे बढ़ करके जिसकी जितनी भागीदारी उसकी उतनी हिस्सेदारी सुनिश्चित करने जा रही है। क्या है आपकी राय, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। शुक्रिया।